बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब Paper Hacker में। मैं Suraj raj और आज किस वीडियो देखने वाले हैं जो भी छात्र BCom 3rd Year में है, देख लीजिए बीकॉम पार्ट थ्री की बात करने वाला हूँ। और पेपर का नाम जो हो जाएगा वो हो जाएगा information technology, it is information in business. आप देख रहे हैं इस पेपर में हम बात करने वाले हैं 2022 में आने वाले क्वेश्चनों की, और आप इन क्वेश्चनों को याद करके पचासी परसेंट प्लस मैंने आपसे वादा किया था, तीन से चार महीने पहले की वीडियो आप देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखूंगा, प्ले लिस्ट बनी हुई है उसमें जाकर आप देख लेना। मैंने बाईस में, 2022 में आने वाले क्वेश्चन दिए, पचासी परसेंट फंसेगा, वहां से कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना होगा और दोस्तों को शेयर कर देना होगा। आज मैं इस वीडियो में दस से लगभग बारह क्वेश्चन दूंगा और इन क्वेश्चनों को याद करके सत्तर परसेंट प्लस लाने वाले हो, मतलब कि जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उन क्वेश्चनों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आप बस लास्ट तक वीडियो बने रहिए और आप मुझसे वादा करिए कि आप जितने भी स्टूडेंट हैं आपकी क्लास में हैं और आपके जान पहचान के हैं, उन सभी को Paper Hacker Youtybe channel के बारे में बताएंगे। आप मुझसे ये वादा करिए और इस वादे को आपको निभाना होगा। जिस तरीके से मैं आपसे जो वादा करता हूँ वो निभाता हूँ, वो भी आपको करना होगा और निभाना भी होगा, ठीक है। अब बात करने वाले हैं कौन-कौन से क्वेश्चन आपको पढ़ के जाना है, क्योंकि एग्जाम का बहुत कम समय है और समय कम समय में हमें कौन से क्वेश्चन देखना है, क्योंकि हम पूरे साल जो पढ़े हैं वो सभी क्वेश्चनों को देखा है, लेकिन आज हम सिर्फ ये देखेंगे कि हमें क्या पढ़ के जाना है अब, ठीक है, लास्ट टाइम में क्या बचा है जो पेपर में छप रहा है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना है Paper Hacker को, और जितने भी मेंबर्स हैं, दोस्त हैं, सखी हैं, सहेली हैं, उन सभी को बता दो Paper Hacker कौन है, कैसा है, क्या करता है, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर देना इस वीडियो को। चलो आप बात करने वाले हैं, पहला क्वेश्चन है सूचना तकनीकी, ठीक है। सूचना तकनीकी का उपयोग क्या है, सूचना क्रांति क्या होती है, उसकी व्याख्या करिए। देखिए जब सूचना हम तकनीकी टेक्नोलॉजी पढ़ेंगे हम, तो उसमें भाई क्रांति, सूचना की क्रांति भी चलाई गई होगी, तभी तो टेक्नोलॉजी आई, तो उसकी व्याख्या आप बिल्कुल बना बना के कर दोगे। मतलब कोई भी क्वेश्चन एक बार आप पढ़ लेते हो ना तो उसको बना बना के कर दोगे। देखिए मान लीजिए एग्जामर ने आपका क्वेश्चन बहुत हार्ड दे दिया, आपको पता ही नहीं है, पढ़ा ही नहीं है और आप छोड़ के चले जाते हो, तो छोड़ के नहीं आना है, उस क्वेश्चन को बना बना के करके आना है। मान लीजिए आपने उसको बनाने की कोशिश की और उसके नज़र में वो चीज़ सही बना, तो क्या करोगे, जहाँ पाँच नंबर का है वहाँ दो नंबर तो देगा, पास तो हो जाओगे ना अच्छे नंबर से। ना देने से अच्छा तो एक दो नंबर तो देगा, देगा तो काटेगा तो नहीं यार, देखेगा लिखा हुआ तुम्हारा कुछ है तुम में तो बिल्कुल देगा। ये क्वेश्चन आप पहले क्वेश्चन पर टिक लगा लो। आपके पास बुक नोट्स गेस पेपर है तो उस पर टिक लगा लो, वरना हम आप हमारे नोट्सों को डाउनलोड कर सकते हैं। नोट्सों को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले हमारी वेबसाइट पर जाना होगा, Paper Hacker dot in, link description box में दे रखा है वेबसाइट का, उस पर टच करो और जाके देख लो, ठीक है। नोट्सों को डाउनलोड कर लो। एमसीक्यू जिस छात्र के आ रहे हैं एमसीक्यू वो भी डाउनलोड कर सकता है। देखिए यहाँ बात करने वाले हैं बेतार। बेतार क्या होता है, बेतार, ठीक है, और सैटेलाइट। देखो बेतार क्या होता है, सैटेलाइट, ठीक है। कम्युनिकेशन और उसकी उपयोगिता के बारे में देख लेना है। मतलब, अ, सैटेलाइट जो होता है इसमें भी आपको बेतार देखने को मिलता है, मतलब उसमें तार लगे नहीं होते सैटेलाइट, सैटेलाइट पर, ठीक है। तो ऐसे ही ये देखो बेतार, बेतार मतलब जिसमें तार ही ना हो, वो चीज़ है। इन दोनों में अंतर क्या होता है, इन कम्युनिकेशन के बारे में बताना, उपयोगिता के बारे में बता देना है। कंप्यूटर क्या है, कंप्यूटर के कितने भाग होते हैं, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, कंप्यूटर के कितने भाग है, ठीक है। लॉजिक गेट क्या है, लॉजिक गेट क्या होता है, और वहीं आपसे पूछा गया है ट्रूथ टेबल सहित आपको वर्णन करना है, ठीक है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा। डाटा और सूचना से आप क्या समझते हैं, डाटा किसे कहते हैं और सूचना किसे कहते हैं, दोनों को बताओ। डाटा, डाटा हैचिंग भी बहुत ज्यादा पूछा जाता है, ये क्वेश्चन शॉर्ट में बनता है। आप लॉन्ग और शॉर्ट की परवाह मत करना, आप लॉन्ग और शॉर्ट की परवाह मत करना। आप जो आपके बुक में नोट्स गेस पेपर में जैसे दे रखे हैं जो क्वेश्चन, आप बस वैसे ही क्वेश्चन को पढ़ लेना है। यदि लॉन्ग में जो क्वेश्चन मैं आपको मान लीजिए डाटा और सूचना का आपसे क्या समझते हैं, ये शॉर्ट में दे रखा है तो शॉर्ट में पढ़िए, लॉन्ग मत पढ़िए, समझ रहे हैं ना। जिसमें भी आपके बुक में दे रखा है वही पढ़िए। ये है माइक्रो, देखो एक है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में मेल जो मर्ज किया जाता है वो उसकी सुविधा के बारे में बताना है, वो कौन सी सुविधा है वो बताइए। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा आपको बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि पढ़ोगे एक बार तो सबको समझ में आ जाएगा, कुछ फालतू नहीं है यार। मतलब आपको टेक्नोलॉजी से रिलेटेड जितने क्वेश्चन बनते हैं वो यहाँ बनेंगे आपको, ठीक है। उसके बाद में क्या है, वर्ड प्रेसिंग क्या होता है, आप सभी लोग जानते हैं वर्ड प्रेसिंग के बारे में, यानी तो कुछ बोलने के प्रिंटिंग क्या होता है, लेखन क्या होता है, इनका योगदान उपयोग के बारे में, लेखन के बारे में बताओ। इसमें कुछ है थोड़ी, ये सब क्वेश्चन बना बना कर करने के हैं, ठीक है। अब ये क्वेश्चन देखें, ये क्वेश्चन है आपका ई डी ई, आपसे पूछेगा ई डी आई क्या होता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन डाटा इंटरचेंज। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है और ये क्वेश्चन आपसे शॉर्ट में पूछेगा, इस बात को याद रखना है। ये क्वेश्चन आपसे शॉर्ट में पूछेगा, ठीक है। और इसके ही आपको व्यापार में सूचना की आवश्यकता की पूर्ति के योगदान के बारे में इसके अंदर ही क्वेश्चन आ जाता है, इसके अंदर ही क्वेश्चन पूरा फंसेगा, वो आप पढ़ के जाएंगे। इंटरनेट क्या होता है, इंटरनेट में डब्ल्यू डब्ल्यू और वेबसाइट को समझाइए, उसमें लाभ और हानि के बारे में। देखो डब्ल्यू डब्ल्यू है और वेबसाइट, इन दोनों को समझाना है आपको, ठीक है। ये सारे हमारे नोट्स में आपको शॉर्ट में मिलेंगे, दो दिन पढ़ लोगे ना नोट्स को तो आप बना बना के कर दोगे, बहुत बहुत बढ़िया। यार डोमेन आपको पता होगा, डोमेन नेम सिस्टम, जिसे हम डी एन एस बोलते हैं। डी एन एस का मतलब होता है डोमेन नेम सिस्टम से आप क्या समझते हैं उसकी व्याख्या करिए, ये आप पढ़ेंगे। उसके बाद में सूचना प्रणाली नियंत्रण से, नियंत्रण को सम, समझाते हुए उनकी सूचना प्रणाली के लिए नियंत्रण और लेखन प्रक्षण की आवश्यकता है। इसको छोड़िए, जो छुड़वाने का मैं छुड़वा दूंगा, बस कोई दिक्कत नहीं है, आप जो बता रहा हूँ। अब देखिए यहाँ है एच टी टी, देखो एच टी टी पी क्या होता है समझाइए, एफ टी पी क्या होता है समझाइए, ठीक है। इंटरनेट के प्रयोग आने वाली प्रोटोकॉल सबसे ज्यादा आपसे पूछता है, जो इंटरनेट में जो प्रयोग होती है सबसे ज्यादा एक होता है एच टी टी पी, ये सबसे ज्यादा होती है, वही एफ टी पी होता है, ठीक है, ये होती है, इनके बारे में आपको देखना है। यह रेडियो टेलीफोन क्या है, रेडियो टेलीफोन के बारे में पढ़ लेंगे। सूचना तकनीकी मैं ऊपर बता चुका हूं कि बुक प्रिंटिंग, डॉक्यूमेंट तैयार करने का उपयोग, देखो सूचना तकनीकी ऊपर के बारे में पढ़ लेंगे और बुक प्रिंटिंग सब कुछ वहीं आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ नहीं पढ़ने की जरूरत है। यह ईडीपी क्या होता है उसका उपयोग बताइए, ईडी के उपयोग के बारे में बताना है। डाटा फेज मैनेजमेंट सिस्टम के बारे में आपको याद करके जाना है, ये आपको शॉर्ट में देखने को मिलेगा, ये आपको शॉर्ट में देखने को मिलेगा। नीचे हम जाते हैं।
आईपी एड्रेस ये भी आपका शॉर्ट में देखने को मिलेगा, उसको उपयोग कैसे किया जाए, जोखिम प्रबंध प्रणाली के बारे में, ये सब शॉर्ट में देखने को मिलेगा। जो बॉक्स में बंद कर रहा हूँ वही पढ़ के जाना है आपको, ठीक है। और ये क्वेश्चन आपका आंतरिक व्यवस्था लेखा प्रक्रिया क्या होती है, आप इसको भी पढ़ के जाइएगा, ठीक है। और इसकी क्या यहाँ बोला गया है, कह सकते हैं परीक्षण जो श्रेणियाँ होती हैं उनकी व्याख्या करिए। और ये आपका है डिस्ट्रीब्यूटेड कंप्यूटिंग से आप क्या समझते हैं, इसको छोड़ दीजिए, हटाओ ये बस। बाकी ऊपर जो मैंने बताया है ये देख लेना डिस्ट्रीब्यूटिंग के बारे में, बाकी कोई खास नहीं है, ठीक है। ये आपके 2022 में आने वाले क्वेश्चन थे, आप इन क्वेश्चनों को याद करके 80% प्लस लाएंगे। मैं आपसे वादा करता हूँ, थोड़ी मेहनत कर लीजिए, पेपर का काफ़ी दिन है, और आप अच्छे से संघर्ष करिए और अच्छे से आपको नंबर लेके आना है, अच्छे नंबर से पास होना है। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।